Class third, open your English science book, open your science book and open page number sixty three. तो बच्चों सिक्सटी थ्री पेज में आपका चैप्टर सेवन है Our Body. तो हमने Our Body हमने पढ़ लिए था, इसमें हमने देखे थे कि हमारे अलग अलग पार्ट्स ऑफ बॉडी होते हैं। तो आज हम इसके क्या करेंगे, इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। तो आप निकालिए पेज नंबर सेवेंटी। तो पेज नंबर सेवेंटी में आपके आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन है। तो name the five sense organ. Second, write name of five main system in our body. Third, which organ controls most parts of our body. Fourth, what is the work of respiratory system. And fifth, what gives shape to our body. तो आप अपनी नोटबुक निकालिए, नोटबुक में हम क्वेश्चन आंसर करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आज की डेट डालिए, chapter name our body, answer the following question. Question first, name the five sense organ. तो आपको बॉडी के फाइव सेंस ऑर्गन लिखने हैं। Eyes, ears, nose, tongue and skin हमारे क्या है, पांच सेंस ऑर्गन है। Question two, write the names of five main system in our body. तो आपको पता है कि जैसे कि हमारी बॉडी में एट सिस्टम है, तो हमने यहाँ पे फाइव सिस्टम लिख रखे हैं। तो सबसे पहले है skeleton system, nervous system, muscular system, respiratory system and digestive system. तो इस प्रकार से आप लिखेंगे। Question third, which organ controls most part of our body. कौन हमारी कंट्रोल्स को, हमारी बॉडी को कंट्रोल्स करता है, कौन सा पार्ट? तो है नर्वस सिस्टम। जो नर्वस सिस्टम है यानी कि तंत्रिका तंत्र है, तो वो हमारी बॉडी को क्या करता है, कंट्रोल करता है। तो आप लिखेंगे nervous system controls most parts of our body. अब आगे करते हैं question fourth, what is the work of the respiratory system. तो रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है उसका काम क्या है? तो रेस्पिरेटरी सिस्टम का काम होता है बच्चा, रेस्पिरेटरी सिस्टम का काम है जो आपकी श्वसन तंत्र है, यानी कि जैसे हम सांस लेते हैं तो ये क्या करता है, respiratory system supplies oxygen to our body. ये हमारे शरीर में क्या करता है, ऑक्सीजन को लेता है। हम सांस लेते हैं तो ये श्वसन क्रिया किस में होती है, रेस्पिरेटरी सिस्टम में होती है। Question fifth, what give shape to our body. कौन हमारी बॉडी को शेप देता है? स्केलेटन, यानी स्केलेटन हमारी बॉडी को क्या देता है, शेप। तो skeleton shape to our body. तो इस प्रकार से फाइव क्वेश्चन हम करेंगे। इसमें टेन क्वेश्चन है, तो फाइव क्वेश्चन इसके नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे। तो आज आप इतने ही करेंगे, ये फाइव क्वेश्चन अपनी नोटबुक में करेंगे। ओके।